हेलो गाइज गुड इवनिंग जैसा कि मैंने बताया था अभी मैं आया हूँ रेड ताज महल और यहां देख रहे हैं बहुत अच्छी भीड है और यह मेरे पीछे ताज महल और अभी इदर ताज महसब भी लगा हुआ है तो ताज महसब की वज़े से पहुत सारी भीड है य आगे हूँ और धर्मेंसर इस भीड में कहीं दिखाई में दे रहे हैं धर्मेंसर और यह देखिए बहुत अच्छा महावल हो रहा है अभी टाइम लगबग साड़े तीन चार का टाइम हो रहा है और मैं आपको बताऊंगा कि ताज महसब में बहुत सारी चीज़ें मिलती ह और मैं सबसे बोलता हूँ आप लोग आए यहां गूमें और देखें यह जो जगह है ताज महल के आगे वाला यह जो बैखे हुए हैं भाई साब यह इदर क्या है इदर उपर से चोटी पकड़ते ताज महल की और बहुत अच्छा लगता है इस समय बहुत अच्छा लग र ताज महल से जितने हम दूर होते जाएंगे उतना ही ताज महल बिलर होता जाएगा यही ताज महल की खासियत है इतने टाइम अगर हम इतने टाइम यहां आते हैं अगर हम ताज महल से जितना दूर जाएंगे उतना बिलर होता जाएगा वाइट होता जाएगा और यह थोड